नमस्कार। तो कल हमने देखा था कि किस तरह से हम वॉइस चेंज के क्वेश्चन को कंसल्ट करें पेपर के दौरान। आज एक बार फिर से उन्हीं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स के साथ हम एक बार फिर से हाजिर है आप सभी के साथ कुछ एक और नई टेक्निक्स को बताने के लिए, कुछ एक और नए तरीकों को बताने के लिए, कुछ एक और खास बात जो पेपर में हमें ध्यान में रखनी है। पहला क्वेश्चन देखिए, this notice has been altered. ये क्वेश्चन हो गया था वैसे हमारा, लेकिन हमें इसको करना है अभी दोबारा। देखिए, हैज बीन अल्टर्ड, पहले पहचान करिए जरा वाक्य की, वाक्य की पहचान करिए कि ये एक्टिव वॉइस है कि पैसिव वॉइस है। जी हाँ, मैंने बताया था आपको कि बीन प्लस में वर्ब आईएनजी होता है और बीन प्लस में वर्ब थर्ड होता है। ये जो कहानी है, ये कहानी है, ये जो है एक्टिव वॉइस की कहानी है और ये है, ये जो है, ये वो पैसिव वॉइस की कहानी है। तो हमें पता चल गया इस बात से कि बीन प्लस थर्ड फॉर्म का आना पैसिव वॉइस का संकेत है। तो हम इसका एक्टिव बनाएंगे, तो एक्टिव बनाने के लिए हमें हैज और हैव और we three ये वर्ब चाहिए होगी। देखिए जरा, हैज बीन मेड, देखो बीन प्लस मेड आ रहा है, उत्तर नहीं बनेगा हमारा, किसी हाल में उत्तर नहीं बनेगा। Someone has altered the notice, ठीक है, someone has altered the notice, verb की सेकंड फॉर्म आई है, ये उत्तर हो सकता नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हैज अल्टर्ड, जी हाँ ये उत्तर हो सकता है क्योंकि हमें हैज have third form चाहिए, यहाँ हैज have third form है। वंस अगेन जो है वो बीन आ रहा है और वंस अगेन बीन आ रहा है। देखिए हैज have been सभी में है, इसमें हैड आ रहा है तो हैड भी उत्तर नहीं होगा, इसमें भी हैज बीन अल्टर्ड आ रहा है तो ये भी उत्तर नहीं होगा, और इसमें ऑलरेडी भी आ रखा है जो कि नहीं है। क्या क्या गलतियां हैं प्रश्न में देखिए, इस प्रश्न में गलतियां देखिए, क्या क्या गलतियां हैं। आप एक बार के लिए इसको देखिए कि हैज बीन अल्टर्ड का आंसर होगा हैज have third form, इसमें हैज बीन ये गलती है, दूसरे में हैज अल्टर्ड ये सही हो सकता है, लेकिन has been altered once again आ गया, ये भी सही है, और इसमें ये भी गलती है कि ऑलरेडी धक्के से लगा रखा है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर हैड बीन आ रखा है, ये भी नहीं आएगा। तो तीन हमारे आंसर कट गए और हमें क्या करना है, बी को सही मानना है, लेकिन हमें एक बात का ख्याल रखना है, ठीक है, बट हमें एक बात का ध्यान रखना है, इस प्रश्न की खास बात क्या है, इस प्रश्न में क्या होना चाहिए ऐसा जो हम अच्छी तरीके से समझे, यानी पेपर में हमें ख्याल रखना है। ध्यान से सुने, हम पैसिव वॉइस से एक्टिव में आ रहे हैं, हम कैसे आ रहे हैं, एक मिनट के लिए रुके जरा। हम वॉइस चेंज के दौरान हम पैसिव वॉइस से एक्टिव वॉइस में आने का प्रयास जो है वो कर रहे हैं। कहानी ऐसी चल रही है। जब हम पैसिव वॉइस से एक्टिव में आएंगे तो पैसिव वॉइस का जो बाय प्लस ऑब्जेक्ट है, यानी पैसिव वॉइस का बाय प्लस में ऑब्जेक्ट होता है, वो जो है एक्टिव वॉइस का क्या बनेगा, सब्जेक्ट बनेगा। ये कहानी तो हमें पता है।
हम्म, ये कहानी हमें पता है ना, ठीक है। लेकिन यहाँ पर बाय प्लस जो है ऑब्जेक्ट है ही नहीं, बाय प्लस ऑब्जेक्ट की कहानी है ही नहीं, यहाँ पर दी हुई नहीं है। क्या सोचेंगे? अगर यहाँ पर किसी प्रकार का ऑब्जेक्ट हमें नहीं मिलता है तो हमें हमारे सब्जेक्ट को इंपॉर्टेंट, हमें हमारे सब्जेक्ट को एज्यूम करना पड़ता है, मानना पड़ता है, समझना पड़ता है, और वो भी अप्रोप्रिएट होना चाहिए। और वो जो है सब्जेक्ट किस प्रकार का हो सकता है, यानी कौन-कौन सा सब्जेक्ट हो सकता है वो ये देखते हैं। तो देखिए जरा हमारा सब्जेक्ट क्या-क्या हो सकता है। हमारा सब्जेक्ट हो सकता है कौन सा, इंडेफिनिट प्रोनाउन, इंडेफिनिट प्रोनाउन हमारा सब्जेक्ट हो सकता है, ठीक है। अगर प्रोनाउन है तो इंडेफिनिट प्रोनाउन होगा, सब्जेक्ट बनेगा तो या तो नाउन आएगा या प्रोनाउन आएगा, लेकिन प्रोनाउन तो ये आ गया। लेकिन अगर हम बात करें नाउन की, अगर नाउन हमें कोई मानना है तो नाउन जो है वो अप्रोप्रिएट होना चाहिए, ठीक है, अप्रोप्रिएट नाउन होना चाहिए। The notice has been altered, notice को अल्टर कर दिया गया है। अब इस नोटिस को अल्टर करने का कार्य किसका होता है? द पियोन हो सकता है, ठीक है, द डीन हो सकता है, द क्लर्क हो सकता है, इस तरह के नाउन भी यहाँ आ सकते हैं। जैसे एक सेंटेंस आया था, ठीक है, माय, कुछ इस तरह का था, मैं ये तो नहीं कहूंगा कि ऐसा ही था। My dinner was, my dinner was cooked, my dinner was cooked, देखो जरा, वॉज कुक्ड, ये सेंटेंस था। अब ये सेंटेंस किसमें है? पैसिव वॉइस में। अब इसका एक्टिव करने के लिए हमें यहाँ पर बाय प्लस ऑब्जेक्ट होना चाहिए था, ठीक है, बाय प्लस ऑब्जेक्ट होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर नहीं है। लेकिन यहाँ पर ये हमारा ऑब्जेक्ट जो है वो नहीं है। अगर नहीं है ना तो हमें क्या करना है, इसको अज्यूम करना है। तो अब ये डिनर जो कुकिंग की एक्टिविटी कौन करता है, यहाँ पर ऑब्जेक्ट होना चाहिए, सब्जेक्ट होना चाहिए माय मदर, ठीक है, माय वाइफ, ठीक है, माय सर्वेंट, या फिर कोई भी अप्रोप्रिएट होना चाहिए। तो ऐसी परिस्थितियां पेपर में डेफिनेटली बन सकती है कि हमें सब्जेक्ट को एज्यूम करना पड़े, ये वो प्रश्न है। दूसरा देखिए, we had to count the money. क्या खास बात है इस सेंटेंस की, we had to count the money, तो यहां पर इन्फिनिटिव आया हुआ है, इन्फिनिटिव। देखिए एक बात और ध्यान में रखिए, हम पैसिव वॉइस उसी का बनाएंगे, उसी का पैसिव वॉइस में ट्रांसफॉर्म करेंगे जिस, जिसका, जिस वर्ब का ऑब्जेक्ट है। अब देखिए हैड वर्ब यहां पर आई हुई है, वी हैड, हैड यहां पर मूड के सेंस में आया हुआ है, एक कंसेप्ट के सेंस में आया हुआ है जो कि कंपल्शन का है।
और इस हेड का कोई ऑब्जेक्ट ही नहीं है। यहां पर आगे नॉन फाइनाइट वर्ब आई है टू काउंट, ये टू काउंट का ऑब्जेक्ट है क्या? मनी। तो हमें टू काउंट को ट्रांसफॉर्म करना है, ये बात भी ध्यान में रखनी है। अब हमें जो है वो हैड बीन काउंटेड गलत, हैड बीन काउंटेड, अब हम देखेंगे कि हेड आ गया तो हैड बीन थर्ड फॉर्म करो, तो ये उत्तर करेंगे, पहले ये गलत है। अब हमें टू काउंट को ट्रांसफॉर्म करना है, तो टू काउंट को करने के लिए टू बी थर्ड फॉर्म देखना है। Was to be third form में वोज गलत है, वोज काउंटेड वैसे भी गलत आ गया और हैड टू बी काउंटेड सही है, लेकिन यहां पर बाय और अस नहीं लगाया है, ये ख्याल रखेंगे। अब ये कहानी समझिए, इस प्रश्न से क्या सीख मिलती है कि हमें एक तो देखना है कि हेड के बाद हमें हमें क्या देखना है कि पैसिव वॉइस के अंदर वॉइस चेंज उसी वर्ब को जो है वो बदलेंगे जो है पैसिव वॉइस में जिसका ऑब्जेक्ट है। अब ये मनी किसका ऑब्जेक्ट है? टू काउंट का, तो टू काउंट को टू बी थर्ड फॉर्म में बनाना है, जो कि दो उत्तर में है, जो कि दो उत्तर में है। पहला ये रहा टू बी काउंटेड और दूसरा ये रहा टू बी काउंटेड, ठीक है। अब टू काउंट को बनाना है टू बी काउंटेड, तो हेड को सेम रखेंगे तो इसमें हेड नहीं है, ये उत्तर है हमारा डी। पहली बात। दूसरी बात, किसी भी ऑप्शन में हम कहें तो बाय प्लस एस नहीं लगाया गया, ठीक है, तो क्या ये लगाना जरूरी नहीं था? क्या ये लगाना जरूरी नहीं था? देखिए जरा, हम कहें तो हमारे ट्रेडिशनल जो है वॉइस चेंज के टॉपिक में ये कहानी चलती आ रही है कि he was seen, he was seen, he was seen by us, ठीक है, उसे देखा गया हमारे द्वारा, तो ये बाय अस लगा दिया। लेकिन जोफ्री लीच जैसी अगर किताबें पढ़ें आप, ठीक है, जो है वो आप अगर जो है वो हॉर्न ए एस हॉर्नबी, अगर हॉर्नबी की किताब पढ़ो, इस तरह की अगर किताबें पढ़ो, यानी कई किताब में जोफ्री लीच की अगर बात करें तो उनमें कहा जाता है कि अगर हम बाय प्लस अस लगा देते हैं तो वो हमारा वाक्य जो है वो उस वाक्य में डूअर ऑफ द एक्शन पता चल जाएगा कि कौन है। और डूअर ऑफ द एक्शन का पता होने का मतलब ये है कि हमारा वाक्य पैसिव में है ही नहीं। तो वो तो साफ साफ मना करते हैं कि बाय प्लस ऑब्जेक्ट लगाना ही नहीं चाहिए, लेकिन हमें मिले तो ठीक, नहीं मिले तो ठीक, हमें चार ऑप्शन पर फोकस करना है, हमें टेंशन नहीं लेनी। वैसे भी अगर आपको कोई करे ना तो ये ज्यादा सही परिस्थितियां हैं कि बाय प्लस ऑब्जेक्ट आप ब्रैकेट में रखो, जैसे द बुक वॉज बॉट, किताब खरीदी गई, हमें नहीं पता किसने खरीदी है, लेकिन अगर हम बाय मी लगा रहे हैं तो अगर ब्रैकेट नहीं लगा रहे हैं तो जोफ्री लीच के अकॉर्डिंग हमें बुक को बाय करने वाले डूअर का पता चल रहा है, तो इसका मतलब पैसिव में नहीं है। पैसिव वॉइस क्या होता है? जिसमें सब्जेक्ट पैसिव हो, सब्जेक्ट पैसिव हो, यानी डूअर ऑफ द एक्शन का पता नहीं हो।
यार, तो इसे बाय ऑब्जेक्ट बाय ब्रैकेट में लिखो आप, ब्रैकेट में लिखोगे तो इसका मतलब हो जाएगा कि हम इसको लगा सकते हैं भारतीय संस्कृति के अकॉर्डिंग, और अगर हम पाश्चात्य सभ्यता की बात करें, जोफ्री लीच की बात करें, तो इसे हटाना पड़ेगा। लेकिन हमारे चलेगा, आरपीएससी, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, सभी पेपर्स में यही चलेगा, बाय प्लस मी लगाना है। कुछ एक प्रश्न जो है इस तरह के प्रश्न जिनमें नहीं आता तो हमें चिंता नहीं करनी, फिक्र नहीं करनी, परेशान नहीं होना, धोखदा कौन बोलनी अपन, ठीक है। अब देखिए समबडी, ये आ गया प्रश्न हमारा, मैं इस प्रश्न की बात कर रहा था। Somebody has already used this towel, has already used, हमारी वर्ब क्या है, ऑलरेडी प्लस यूज्ड, और दिस टोवल क्या है, इस यूज्ड वर्ब का क्या है, ऑब्जेक्ट है। दिस टोवल क्या है, इस यूज्ड वर्ब का क्या है, ऑब्जेक्ट है। देखिए पहली बात, हमारा सब्जेक्ट क्या होगा, दिस टोवल, तो सभी में है। हैज बीन यूज्ड देखना है तो पहले में इज गलत है, दूसरे में वोज गलत है, इस तीसरे में हैड गलत है, तीसरे में क्या गलत है, हैड गलत है, ठीक है। तो हमारा सेंटेंस क्या बन गया, this towel has been, has already been used, ये सही हो गया। वर्ब को देखते ही क्वेश्चन सही हुआ। एक और बात बताइए इधर, ठीक है, मैं अगर इसका ई लिखूं, ई मैं इसका लिखूं, तो इसमें मैंने ये से लिखा कि this towel has already been used by somebody. अब मैंने ये जो है वो सी और ई में कंफ्यूज कर दिया आपको, बाय प्लस ऑब्जेक्ट लगा के, तो मेरे को ये पता लगा कि अब बाय प्लस ऑब्जेक्ट वाली कहानी यहां पर आ गई है, ये भी सही है और ये भी सही है, दोनों में से हमें उत्तर पर करना पड़े तो कौन सा करना पड़ेगा। देखिए यहां पर दो चार बातें और ध्यान में रखनी है आपको, ठीक है। हम्म। अगर इस परिस्थिति में हमें कहा गया है कि अगर हमारा सब्जेक्ट, अगर एक्टिव वॉइस का सब्जेक्ट जो है वो इंडेफिनेट है, इंडेफिनेट वर्ड है, इंडेफिनेट है यानी निश्चित नहीं है, तो हम उसको बाय प्लस में ऑब्जेक्ट में नहीं रखेंगे। ऐसा कोई प्रश्न आया नहीं, मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है। इसको हम जो है वो सही नहीं मानेंगे, क्योंकि हम जब हमारा जो सब्जेक्ट है वो अननोन ही है, हमें पता ही नहीं है, तो हम इसको लिखेंगे भी नहीं। पहली बात आएगा भी नहीं, आए भी तो ये जो है परिस्थितियां गलत होगी। फिर दूसरी बात देखिए, मैं दो सेंटेंस, एक सेंटेंस लिखा हूं, ठीक है। अ, मैंने लिखा कि रोहन किल्ड द बर्ड। इस सेंटेंस का हमने क्या करना है, दो मैं बनाता हूं voice change, the bird was killed by Rohan, ठीक है।
The bird was killed, दूसरा द बर्ड इज किल्ड, तीसरा द बर्ड वॉज किल्ड, चौथा the bird has been killed by Rohan. ये हमारे चार ऑप्शन आ गए। अब हमें क्या देखना है, द बर्ड किल्ड, हमें क्या करना है, वोज वर थर्ड फॉर्म देखना है। तो ये भी गलत हो गया और ये भी गलत हो गया। कुछ लोग करेंगे कि बाय प्लस ऑब्जेक्ट इसमें आया और बाकी में नहीं आया तो, तो ये सही करेंगे। नहीं, पहले वर्ब देखो, पहले वर्ब देखना है। <clears throat> तो इन दो परिस्थितियों में हमारा सही क्या हुआ उत्तर, ये हुआ, ठीक है, क्योंकि यहां पर किल वर्ब गलत है, किल वर्ब जो है वो गलत है। सही उत्तर क्या हो गया, the bird was killed. Geoffrey Leech कहता है कि बाय प्लस ऑब्जेक्ट नहीं लगाना, ये सही है। अगर हमें ऐसे दे दे, अगर मैं ये बात कहूं आपसे कि अगर ये हमारा क्वेश्चन होता, ठीक है, the bird was killed by Rohan, अब इन दोनों में सही क्या होता, अब ये करना पड़ता हमें, अब ये वाली कहानी करनी पड़ती कि जब वर्ब दोनों में सही हो और बाय प्लस रोहन, तो बाय प्लस रोहन हमारे आरपीएससी और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और जितने भी एग्जाम होते हैं उनके अकॉर्डिंग हम इसे लगवाते हैं, तो ये सही रहेगा। समवन में ये सही नहीं रहेगा, इंडेफिनेट में सही नहीं रहेगा। आगे चलिए, I don't know him. अब इसमें भी एक खास बात है, हर पेपर हर पेपर में जो है वो इस तरह के क्वेश्चन आता है, एक आता जरूर है पांच चार में से, जिसमें इसमें खास बात क्या है, I don't know, no verb होगी ना तो पैसिव में इसके साथ प्रेपोजिशन क्या लगेगा, टू लगेगा। क्या लगेगा भैया, टू लगेगा, टू लगेगा। अब देखो हिम है ना तो हिम को ही करो, सब में है। Do not know is am are third form लगेगा तो हैज गलत, वोज गलत, हैड गलत, एक नंबर सही है। ऐसे ही पेपर में प्रश्न आते हैं, हैज गलत, वोज गलत, हैड गलत, एक नंबर सही है। लेकिन ये देखिए जरा, एक प्रश्न आपका ऐसा भी बन सकता है ई कैसे, he is not known by me, एक जो है बाय लगाकर भी आ सकता है, लेकिन हमें ध्यान में रखना है सरप्राइज्ड एट आएगा, ठीक है, नोन टू आएगा। इस तरह की 10 12 20 जो 10 12 15 आप प्रेपोजिशन याद रखें जो फिक्स होती है, जो प्रेपोजिशन में बाई को रिप्लेस करती है। तो यहां पर क्या आएगा, नोन टू, याद रखें। No one has climbed this mountain, has climbed को हैज हैव बीन क्लाइम्ड में करना है। माउंटेन सिंगुलर है तो हैज में देखिए वोज है और वोज है, गलत हो गया, दोनों गलत हो गए। अब देखिए this mountain has not been climbed by no one before, बिफोर सब में है तो लगा देना इसको। This mountain has not been climbed before, ठीक है। अब देखिए इसमें सेंटेंस में नोट था क्या? नहीं था, ये रहा नोट, तो या नेगेटिव आएगा, ये पूरा सेंटेंस जो है बाय नो वन वगैरह ये गलत हो जाएगा। अब देखिए, अब ये दोनों में सही क्या है गलत क्या है, आप देखिए दोनों में वर्ब सही है, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है आपकी, वर्ब बिल्कुल ओके है। This mountain has not, not आ गया और नो आ गया, दो जो है बातें एक साथ आ गई बाय नो वन बिफोर। तो यहां याद रखें कि अब देखो हो सकता है टाइपिंग मिस्टेक हो यहाँ पे, क्या कि बिफोर चारों में आया हुआ है, चारों में आया मतलब यहां पर लिखा नहीं गया हो, या फिर अगर ऐसे का ऐसे पेपर में प्रश्न आए तो बिफोर चारों में है तो हमें टेंशन भी नहीं लेनी, ऐसे भी नहीं कहेंगे ये डिलीट होगा, क्यों होगा डिलीट, होगा डिलीट। इसमें क्या गलती है? वोज की, इसमें वोज की और इसमें नो की गलती है, ठीक है, तो सी हमारा उत्तर हो जाएगा। वंस अगेन अगर आप बाय नो वन लगा रहे हो तो भी गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि बाय नो वन बिफोर जो है एक इंडेफिनेट फ्रेज है और इंडेफिनेट जो है ये नो वन इंडेफिनेट है, नो इंडेफिनेट ऑब्जेक्ट बनता नहीं इसका। They have proved all his circulation wrong. They have proved को हैज हैव बीन प्रूव्ड में करना है, पहले में है, दूसरे में, तीसरे में, चौथे में, गलत है, एक उत्तर सही है। All his circulation have been proved wrong, by them क्यों नहीं लगाया? बाय देम क्यों नहीं लगाया? क्योंकि बाय देम, देम जो है क्या है? इंडेफिनेट प्रोनाउन है। इंडेफिनेट यानी संख्या निश्चित नहीं है, किसने किया था? देम, देम में से कई सारे हो सकते हैं, निश्चित नहीं है, इसका मतलब नहीं लगेगा। आगे चलिए। Many serious accidents are caused by negligence. अब देखो आर कोज्ड, बढ़िया सेंटेंस रेनन मार्टिन का सा लग रहा है। आर कोज्ड को कोजेज में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में चेंज करेंगे। Many ex many serious accidents are caused by negligence. अब नेग्लिजेंस जो है बाय के बाद में है, ये सब्जेक्ट बनेगा। देखिए नेग्लिजेंस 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 सभी में है। अब देखिए उसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म करनी है तो ये हैज नहीं आएगा, कोजिंग तो अकेला आएगा ही नहीं, और इज कोजेज कुछ होता ही नहीं। उत्तर हमारा बना दो नंबर। कैसे पता चला कि आर कोज्ड क्या है? पैसिव है, किसका? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का। तो हमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एक्टिव देखना है यहां पर। Negligence causes many serious accidents, सही उत्तर है। You must keep your promises, यहां एक दिक्कत आती है, यहां इसका किताबों में बनाया जाता है प्रोमिसेस, ठीक है, प्रोमिसेस।
must be kept, promises must be kept. अब यहां दिक्कत क्या आती है, यहां आने वाला योर लिखा नहीं होता किताब में। अब क्यों नहीं लिखा होता, इसके पीछे मैं बताता हूं क्या कहानी है। You must keep your promises, object तो क्या है, your promises. अब सभी में आ रहा है तो अपने को टेंशन लेनी नहीं लेनी। ऐसा नहीं होगा कि दो में आए नहीं आए, गलती यहां पर, यहां पर गलती नहीं करेगा। गलती यहां देखिए, मस्ट है ना, तो must be kept, must kept ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा, मस्ट बी केप्ट में आंसर आना चाहिए। तो मस्ट केप्ट तो होता ही नहीं कुछ, तो मस्ट बी केप्ट होता है, ये सही उत्तर है। अब अगर मैं आपको ये सवाल दूं कि अगर मैं एक और ई ऑप्शन यहां पर लिखूं, इसके अंदर मैं लिखूं your promises must be kept by you. अब जो है चार नंबर और पांच नंबर में से क्या सही जाएगा, आप अगर बता सकते हैं तो बताइए। ठीक है, सोचिए इसको, समझिए, जानिए, पहचानिए, फिर बताइए। और मैं बताता हूं आपको उत्तर, आप वीडियो रोक कर देख सकते हो, सोच सकते हो। अभी तो मैं बता देता हूं क्या क्या कि ये जो you must keep your promise, you must keep यानी यू का मतलब है जेनेरिक सेंस में, जनरल सेंस में, सामान्य यानी सभी के लिए कहते हैं कि हम सभी को क्या करना चाहिए, जो है वो अपने प्रोमिसेस कीप करने चाहिए, अपने वादा निभाना, जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा, वो करना चाहिए। अगर नहीं कर पाते हैं, ठीक है, तो गलत बात है। ये एक जनरल सेंस में एडवाइस दी है जो कि यू लगाने से सेंस वीक हो जाएगा, इसलिए डी ही आंसर बनेगा इसका। समझे? ऐसी एडवाइजेस मस्ट और शुड से जो सामान्य सभी, you must keep your duty, your duty must be kept by you नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि ये ड्यूटी कीप करने वाली कहानी सभी पर लागू होती है। Was the question answered? Very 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 important question. Was the question answered, इसमें इंटेरोगेटिव को इंटेरोगेटिव ही रखेंगे। पहले इस तरह की परिस्थितियों में चेक कर लें कि पैसिव वॉइस में इंटेरोगेशन लगा है कि नहीं लगा है। अगर लगा है तो चारों में से कोई भी उत्तर हो सकता है। ठीक है, वाज द क्वेश्चन आंसर्ड. अब पहली बात है ये पैसिव वॉइस में है, पैसिव वॉइस में है, वॉज के साथ आंसर्ड आ रहा है, वॉज के साथ क्या आ रहा है, आंसर्ड। तो इसका मतलब ये सेंटेंस किसमें है, वॉइस चेंज यानी पैसिव वॉइस में है। तो सेकंड फॉर्म वर्ब किस, वॉज वर थर्ड फॉर्म किसमें चेंज होगा, सेकंड फॉर्म में। सेकंड फॉर्म दो प्रकार की होती है, एक तो आंसर्ड, ठीक है, एक तो होता है आंसर्ड और एक होता है did answer, did आंसर, एक आंसर्ड और एक did answer, दो हो जाते हैं। तो हमें इंटेरोगेटिव बनाना है तो डिड लेके आना पड़ेगा, वो वर गलत है। Did the question get answered, did the question, did did your answer, did did they answer the question. अब देखिए डिड के बाद में गेट वाली कहानी ही नहीं है कोई भाई, गेट वाली कोई कहानी नहीं है, बी उत्तर होएगा। इतने तो समझदार बनो आप, ठीक है। तो ये यहाँ तक हमने जो है वो क्वेश्चंस देखे, ठीक है, ये है यहाँ तक देखे। कल हम और आगे पढ़ेंगे इसको, एक्टिव पैसिव को। आप इजी वे में चलिए। धन्यवाद।